जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी चैनल नेक्स्ट टाइम आपका स्वागत है। देखिए, उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा 613 पोस्टों के लिए यहाँ पर प्रवक्ता के लिए नोटिफिकेशन विज्ञप्ति अपडेट किया गया है उत्तराखंड के अंतर्गत पर, ठीक है। जैसे कि आप जानते हैं, इससे पहले वीडियो के अंतर्गत पर मैंने उसका पूरा नोटिफिकेशन आपके लिए अपडेट किया है, क्योंकि वो 18 आपके लिए अक्टूबर 2024 को नोटिफिकेशन अपडेट किया है, ठीक है। देख लीजिएगा, फॉर्म फिल करने के लिए आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकल के आता है। इन वीडियो के अंतर्गत में मैं आपके लिए सब्जेक्ट वाइज syllabus प्रोवाइड करने वाला हूँ। इसके अंदर में जो पहला पेपर होता है, इसमें TEACHING_APTITUDE से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, कैसे टॉपिक और किन किन सब्जेक्टों से यहाँ पर पूछा जाता है, इनमें डिस्कस करूँगा। फिर उसके बाद में जो आपके सब्जेक्ट होंगे नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत पे मैं उनका वीडियो भी आपके लिए प्रोवाइड करूँगा, यदि मेरे पास में समय अवेलेबल होगा। बनिए रहेगा इस वीडियो के अंतर्गत पे। यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXTAIM को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि जो भी कंटेंट, जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास समय पर उपलब्ध हो जाएगा। विषयवार लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव टाइप है। प्रवक्ता पद हेतु आवेदित विषय की लिखित परीक्षा होगी। उक्त प्रश्न पत्र वस्तुनिष्ठ व बहुविकल्पी प्रश्नों पर, मतलब बहुविकल्पी प्रकार के प्रश्न इसके अंतर्गत पे इंक्लूड होंगे। 200 क्वेश्चन होगा, 200 मार्क्स का होगा, 3 घंटे का 180 मिनट का आपको टाइमिंग दी जाएगी। लिखित परीक्षा में मूल्यांकन हेतु ऋणात्मक पद्धति प्रयुक्त की जाएगी। अभ्यर्थी जो भी है इसके अंतर्गत पे इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। जो यहाँ पर सब्जेक्ट है, अगर बात करेंगे तो लगभग 16 सब्जेक्टों के लिए यहाँ पर syllabus प्रोवाइड करूंगा अगर मैं टाइम होगा तो, ठीक है। अभी तो TEACHING_APTITUDE का ही पेपर है ये वाला, इसमें syllabus जैसे हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और यहाँ पर जूलॉजी के लिए, मतलब जो भी है जीव विज्ञान के लिए, और नागरिक शास्त्र, बायोलॉजी पूरा इंक्लूड हो जाता है प्रवक्ता ट्वेल्थ तक के लिए, नागरिक शास्त्र, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, भूगोल, समाजशास्त्र, कला, आर्ट बेस के अंतर्गत पे गृह विज्ञान, होम साइंस, वाणिज्य, कॉमर्स और कृषि एग्रीकल्चर से रिलेटेड यहाँ पर मतलब इतने 16 डिपार्टमेंटों के लिए यहाँ पर 16 सब्जेक्टों के लिए वैकेंसी अपडेट है, ठीक। वो तो मैंने पहले प्रोवाइड किया। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे तो शिक्षण अभिरुचि, TEACHING_APTITUDE से आपके लिए 40 मार्क्स का यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाना है। पहला है जिसमें कहा गया भारतीय शिक्षा व्यवस्था, जिसमें क्या है रामकृष्ण आयोग और मुदालियर, जो मुदालियर आयोग और कोठारी आयोग से विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और जो है यहाँ पर, ठीक है ना, university grant commission UGC base के अंतर्गत पे विश्वविद्यालय जो इसके अंतर्गत होता है, और राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण पद्धति से रिलेटेड राष्ट्रीय, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से और राष्ट्रीय शिक्षा नीति नाइनटीन एटी सिक्स में 1986 का जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का, और राष्ट्रीय ज्ञान आयोग है और समानता के लिए शिक्षा और सर्व शिक्षा अभियान, शिक्षा का अधिकार, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, ई गवर्नेंस यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा। सेकंड टॉपिक है शिक्षण दक्षता एवं संप्रेषण, जिसमें है शिक्षण कौशल, शिक्षण विधियाँ एवं प्राविधियाँ, परंपरागत एवं आधुनिक शिक्षण सहायक सामग्री, शिक्षण प्रक्रिया एवं संप्रेषण, संप्रेषण के प्रकार एवं अच्छे संप्रेषण की विशेषताएं क्या हैं। थर्ड है यहाँ पर मूल्य आधारित शिक्षा जो है, मूल्यों के प्रकार, व्यक्तिगत एवं सामाजिक मूल्य, मूल्यों के ह्रास के कारण शिक्षा द्वारा मूल्यों का उन्नयन। थर्ड है, फोर्थ टॉपिक है यहाँ पर कक्षानुशासन, विद्यालय अनुशासन, शैक्षणिक नियोजन एवं प्रशासन। फाइव नंबर है विद्यालय में अनुपस्थिति व विद्यालय छोड़ने के कारण एवं समाधान क्या है। सिक्स नंबर है शिक्षा में कंप्यूटर, कंप्यूटर शिक्षा, कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान और इसकी आवश्यकता एवं प्रयोग।
सेवन नंबर का टॉपिक है शैक्षिक तकनीकी से रिलेटेड प्रकृति, प्रकार, आवश्यकता एवं प्रयोग, उपयोग क्या है इसका। एटवें नंबर का टॉपिक है शिक्षण व्यवस्था एवं कार्य संतुष्टि क्या है। नाइन नंबर का है विद्यार्थियों के व्यक्तित्व विकास में शिक्षक की क्या भूमिका है। टेन नंबर का टॉपिक है शैक्षिक जो इसके अंतर्गत मूल्यांकन है, आवश्यकता, प्रकार एवं विधियाँ। दस टॉपिकों के अंतर्गत से आपके लिए फोर्टी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन पूछी जानी है। पर टॉपिक से फोर क्वेश्चन एवरेज लेते हुए चलिए, ठीक। उसके बाद में सेकंड लेते हैं जीएस, सामान्य अध्ययन जीएस के लिए थर्टी फाइव क्वेश्चन है, थर्टी फाइव मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाएगा, जिसमें क्या है नेशनल और इंटरनेशनल से करंट अफेयर के रिलेटेड यहाँ पर टॉपिक है। और उसके बाद में खेलकूद एवं मनोरंजन से नेशनल और इंटरनेशनल रिलेट किया जाएगा। थर्ड नंबर है यहाँ पर भारत का हिस्ट्री, प्राचीन है, एनिसेंट, मिडवल, और उसके बाद की बात करेंगे तो जैसे देखिए एनिसेंट है, मिडवल है और मॉडर्न है, हिस्ट्री से आपके लिए पूछा जाएगा, प्राचीन, आधुनिक और मध्यकालीन जो भारत है। संस्कृति है, कल्चर, आर्ट एंड कल्चर से रिलेट हो जाता है, जो राष्ट्रीय आंदोलन है तथा राष्ट्रीय निर्माण में क्या गतिविधियां थी इनको इंक्लूड किया जाएगा। फोर्थ नंबर है भारत एवं विश्व का भूगोल, इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी से पूछा जाएगा। फाइव नंबर का टॉपिक है यहाँ पे प्राकृतिक संसाधन, प्रकार, नियोजन, संरक्षण एवं संवर्धन इत्यादि एटसेट्रा इसके अंतर्गत पे कहा गया है। उसके बाद में सिक्स नंबर का टॉपिक है भारतीय संविधान, इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, आपके मौलिक अधिकार क्या हैं, मूल कर्तव्य क्या है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व क्या है, उपभोक्ता सशक्तिकरण जो इसके अंतर्गत में इंक्लूड है, उपभोक्ता के अधिकार एवं कर्तव्य, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 और बौद्धिक संपदा अधिकार, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 और उसके बाद में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 यहाँ पर एटसेट्रा यहाँ पर रिलेट किया जाएगा। सेवन नंबर की बात करेंगे तो राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो अधिकारों से संबंधित संगठन नियम और अधिनियम एवं क्रियान्वयन है उससे रिलेटेड आपको पढ़ना है। एटवें नंबर का टॉपिक है सामान्य विज्ञान, दैनिक जीवन में विज्ञान की उपयोगिता क्या है उसको पढ़ लेनी है। नाइन नंबर है इन्वायरमेंटल साइंस से पूछा जाएगा, पर्यावरणीय विकास, विकास से जुड़ी हुई समस्याएं, जनसंख्या वृद्धि, पर्यावरण प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, इन समस्याओं से बचने के उपाय क्या हैं इनको रिलेट करेंगे। दसवें नंबर का टॉपिक है राष्ट्रीय आय की अवधारणा क्या है, नेशनल इनकम की अवधारणा क्या है, इकोनॉमिक्स से नेशनल और नेशनल बेस के अंतर्गत और इंडियन इकोनॉमिक्स बेस से रिलेट हो जाएगा। एग्रीकल्चर कृषि है, वाणिज्य एवं उद्योगों से के विकास की दशा और दशा एवं दिशा इत्यादि यहाँ पर रिलेट किया जाएगा। देखिए ये मान के चलिए चलिएगा कि दस टॉपिक यहाँ पर दी गई हैं, पर टॉपिकों में से तीन या चार क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा, किसी टॉपिक से तीन क्वेश्चन और किसी टॉपिक से चार क्वेश्चन, आपका एवरेज यहाँ पर कैलकुलेट हो जाता है। ठीक है, जैसे थर्टी फाइव मार्क्स का तो थर्टी फाइव क्वेश्चन यहाँ पर पूछी जानी है, दस टॉपिक हैं, अगर दस इंटू थ्री मल्टीप्लाई करें तो दस या तीस हो गया, तो किसी से चार और किसी से तीन क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है, किसी में पाँच, किसी में तीन, किसी में चार, ऐसे अपडेट कर सकता है एग्जामिनर, ध्यान रखना इसका। देखिए उसके बाद में यहाँ पर क्योंकि उत्तराखंड प्रवक्ता है तो थर्टी मार्क्स का उत्तराखंड का जीएस पूछा जाएगा, जिसमें उत्तराखंड राज्य संबंधी होगा, जिसमें क्या है कि निर्देश इस खंड के दस उपखंडों में से प्रत्येक में से दो दो प्रश्न निर्मित किए जाएंगे। यहाँ पे तो डायरेक्ट आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि, कि पर टॉपिकों से दस उपखंडों में से प्रत्येक उपखंडों में से दो दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, और ऊपर वाले जो बेस हैं तो इनमें से देख लेंगे कि जो भी इनका एवरेज बनता है तो उस बेस में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे मैंने कि एवरेज आपको अनुमानित पहले बता दिया कि कितने तीन चार पाँच इतने क्वेश्चन है पर टॉपिक से आपके लिए रिलेट करेगा। ठीक है, चार पाँच जैसे जिसमें चालीस मार्क्स का है, दस टॉपिक दी गई हैं तो दस में से अगर एवरेज निकल के आता है तो चार पाँच छः या तीन चार पाँच एवरेज इतने क्वेश्चन आपके लिए पूछ लेगा। इसमें से डायरेक्ट कहा गया है कि पर टॉपिक से, टॉपिकों से आपके लिए दो क्वेश्चन है पूछा जाएगा दस खंडों में से। जैसे कि यहाँ पर कहा गया है सामान्य भूगोल, जिसमें कहा गया सामान्य भूगोल स्थिति एवं विस्तार, संरचना एवं ऊंचावत, जलवायु, जल प्रवाह प्रणाली, जनसांख्यिकी संरचना, प्रवास, यातायात, संचार तंत्र एवं राजकीय प्रतिक्रिया है उनमें रिलेटेड। सेकंड है हिस्ट्री से प्राचीन कालीन और मध्यकालीन और आधुनिक होगा। प्राचीन काल के अंतर्गत पर निवास करने वाली जातियाँ क्या है, प्रजातियाँ क्या है, राजवंश क्या है, कुणीर पौरव एवं कत्यूरी वंश। सेकंड है मध्यकाल के अंतर्गत पर उत्तर उत्तर कत्यूरी वंश, चंद और पंवार राजवंश। और सी है यहाँ पर आधुनिक काल के अंतर्गत पर गोरखा एवं ब्रिटिश काल, स्वाधीनता आंदोलन, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद परिदृश्य उत्तराखंड के समाज के ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के है। थर्ड नंबर की बात करेंगे तो प्राकृतिक एवं आर्थिक संसाधन, जल, वन, वन्यजीव संरक्षण पार्क, अभ्यारण्य, खनिज, पशुपालन, कृषि एवं बागवानी से रिलेट किया जाएगा। फोर्थ नंबर की बात करेंगे तो राजनीति एवं प्रशासनिक परिप्रेक्ष्य, राज्य, जनपद व तहसील एवं ग्राम्य स्तर का प्रशासनिक संगठन, संवैधानिक व्यवस्था एटसेट्रा यहाँ पर रिलेट होनी है। फाइव नंबर की बात करेंगे तो शिक्षा एवं संस्कृति के अंतर्गत पर शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान, रीति रिवाज, उत्सव व मेले यहाँ पर रिलेट किया जाएगा। सिक्स नंबर है प्रमुख आंदोलन की बात करेंगे तो कुलीबेगा, डोलापाल की वन आंदोलन, पृथक उत्तराखंड राज्य आंदोलन इत्यादि। सेवन नंबर की बात करेंगे तो आर्थिक विकास के अंतर्गत पर जल विद्युत, औद्योगिक और उद्यानिकी एवं पर्यटन तथा औद्योगिक औषधीय एवं संगठीय संगठीय जो भी इसके अंतर्गत होगा, पादप उद्योग संवर्धन के अंतर्गत पर उत्तराखंड राज्य प्राप्ति के बाद आर्थिक परिवर्तन परिवर्तन जो भी चेंज हुआ था स्वतंत्रता उत्तराखंड राज्य प्राप्ति के बाद में, ठीक है। नौ नवंबर 2000 को उत्तराखंड का गठन किया गया था, उसके बाद में यहाँ पर क्या परिवर्तन किए गए इनमें रिलेट हो जाता है। एटवें नंबर का टॉपिक है विकास परक योजनाएं अनुसूचित जाति और जनजाति से यहाँ पर रिलेट किया जाएगा। नाइन नंबर की बात करेंगे तो समसामयिक की महत्वपूर्ण घटनाएं, खेलकूद और मनोरंजन उत्तराखंड से रिलेट किया जाएगा। लगभग दस टॉपिक यहाँ पर है। इन खंडों के दस उपखंडों में से प्रत्येक में से दो दो प्रश्न निर्मित किए जाएंगे, ध्यान रखना इन चीज़ों के लिए, ठीक है। थर्टी मार्क्स का यहाँ पर है, जो भी एवरेज दिया जाएगा, ट्वेंटी क्वेश्चन है तो ये मान के चलो कि पर क्वेश्चन का जो एवरेज निकल के आ रहा है ट्वेंटी क्वेश्चन, दस टॉपिकों से बीस क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा। लगभग यहाँ पर बात करेंगे तो लगभग लगभग डेढ़ दो मार्क्स का पॉइंट में इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है, मार्क्स के बात करेंगे तो। और उसके बाद की बात करेंगे तो यहाँ पर बात करेंगे 2.5 मार्क्स एवरेज या इतना लेके चलेंगे इसमें, ठीक है। और उसके बाद में सामान्य बुद्धि परीक्षा जो परीक्षा से रिलेटेड यहाँ पर 25 क्वेश्चन है पूछे जाने हैं, 25 मार्क्स का अगर बात करेंगे तो जिसमें मैथ्स और रीजनिंग इंक्लूड होना है। शाब्दिक, अशाब्दिक एवं विश्लेषणात्मक प्रश्न जिनमें प्रतिशत एवरेज जिसमें परसेंटेज हो गया, एवरेज रेशियो हो गया, अनुपात एवं समानुपात, साधारण तथा मिश्रित ब्याज, लाभ हानि, और जो भी प्रॉफिट लॉस है तथा छूट हो गया, समय कार्य एवं वेतन, समय और दूरी, महत्तम और लघुत्तम समर्थ है, ठीक है, एलसीएम और एचसीएफ जिसको कहा जाता है, इनमें निहित यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिर उसके बाद में तुल्यता, निगमात्मक तर्क, सामान्य एवं अंतर, लुप्त अंक और वर्ण एवं अनुक्रम, निर्णय लेना, विभेद, संबंध उदाहरणा, दिशा बोध, कूटबद्ध और कूट कूटानुवाद और उसके बाद में अंकगणितीय तर्क इत्यादि पर संबंधित आपसे क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा, प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर उसके बाद में रेलगाड़ी से रिलेटेड, नाव और धारा से, कैंडल से, सॉरी कैलेंडर से रिलेटेड, घड़ी से संबंधित तार्किक व्यंग्यचित्रण, आंकड़ों का चित्रों एवं ग्राफ द्वारा प्रस्तुतिकरण, आंकड़ों का माध्यम, माध्यिका, बहुलक परासर द्वारा विश्लेषण इत्यादि पर संबंधित आपको क्वेश्चन यहाँ पर 25 मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाएगा। फिर उसके बाद में टॉपिक खंड फाइव है, पार्ट फाइव है इसमें है और 25 का यहाँ पर मैथ्स और रीजनिंग इंक्लूड होना है, तो उसके बाद में जनरल हिंदी पूछा जाएगा 20 मार्क्स का, ठीक है, 20 क्वेश्चन यहाँ पर रिलेट होगी, जिसमें प्रत्येक प्रश्न वस्तुनिष्ठ या बहुविकल्पी तथा एक एक अंक का होगा और सभी प्रश्नों के चार वैकल्पिक उत्तर देने होंगे, जिनमें से केवल एक विकल्प ही सही होगा। पार्ट सबसे पहले बात करेंगे तो इसके अंदर जो हिंदी का है, जिसमें से आपको क्या पूछा जाएगा, अगर बात करेंगे तो यहाँ पर सिनोनिम और एंटोनिम है, तत्सम प्योर एंड इम्प्योर पूछा जाएगा। वाक्यांश के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपके लिए यहाँ पर पूछा जाएगा। पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, तत्सम तद्भव वाक्यांश के लिए एक शब्द। उसके बाद में उपसर्ग, प्रीफिक्स और सफिक्स जिसको कहा जाता है, उपसर्ग और प्रत्यय, जो शब्दों के आगे लगता है उसको उपसर्ग कहा जाता है, जो लास्ट में लगता है प्रत्यय कितने टाइप से होते हैं बारीक से स्टडी कर लीजिएगा। उसके बाद में इसी के अंतर्गत पार्ट है वर्तनी शुद्धि, जो उसके अंतर्गत वर्तनी है आपका, जो ये चीज़ें शुद्ध और वाक्य शुद्धि, मतलब आपका लैंग्वेज शुद्धिकरण के मतलब जो मिस्टेक होगा उसको सही लैंग्वेज में आपको दिया जाएगा, क्वेश्चन में गलत होगा तो उसको सही कौन सा है ऑप्शन दिया जाएगा। और उसके बाद में वाक्य शुद्धि, मतलब वाक्य में कोई मिस्टेक होगा, ग्रामेटिकल मिस्टेक होगा, जैसे हिंदी और इंग्लिश इंग्लिश बेस में होता है वैसे हिंदी में ग्रामेटिकल लैंग्वेज में मिस्टेक होती है तो उसको करेक्शन करना होता है, ठीक है। उसके बाद में समास है, समास विग्रह कैसे किया जाता है, संधि है, संधि विच्छेद की, की करने कैसे किया जाता है, ठीक है, कितने प्रकार के, जैसे गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि आदि संधि जो चीज़ें होती है, समास, अव्ययभाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि और द्वंद्व, द्विगु जो भी समास होती है उनके बारे में स्टडी करना, उनसे रिलेटेड पूछा जाएगा। तो समास के बारे में पूछेगा या कौन सा समास है, क्या चीज़ें हैं, ये चीज़ आप जानते हैं, ठीक है। उसके बाद में मुहावरे और लोकोक्तियाँ यहाँ पर रिलेट करेगा और सॉलिड रूप से आप समझ गए होंगे लोकोक्ति और मुहावरे जो चीज़ें होती हैं। फाइव पार्टों में यहाँ पर आपके लिए उत्तराखंड बेस के अंतर्गत प्रवक्ता के लिए जो पहला पेपर होना है सबके लिए ये पेपर होगा। फिर उसके बाद में आपका ऑब्जेक्टिव बेस में जो आपका सब्जेक्ट होगा तो उस बेस का आपका पेपर होगा, ठीक है। इसके अंदर जो भी आपके syllabus बेस के लिए किस किस टॉपिकों से क्या क्या क्वेश्चन है पूछे जाने, कितने मार्क्स का पूछा जाना है, क्या टॉपिक होगा सॉलिड रूप से। देखिए सबसे पहले यहाँ पर फोर्टी मार्क्स का TEACHING_APTITUDE से पूछा जाना है, फिर उसके बाद में थर्टी फाइव मार्क्स का आपका क्या पूछा जाएगा। लगभग अगर बात करेंगे तो फोर्टी मार्क्स का हो गया और उसके बाद में लगभग सेवेंटी फाइव मार्क्स का यहाँ पे इंक्लूड हो जाता है, जिसमें आपका जीएस है सारा history, political, geography, economics, national, international base में करंट अफेयर सारा इंक्लूड हो जाएगा। सेवेंटी फाइव मार्क्स यहाँ पे इंक्लूड हो गया। फिर उसके बाद में अगर बात करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि थर्टी मार्क्स का आपको उत्तराखंड जीएस इंक्लूड हो जाएगा, ठीक। और सेवेंटी फाइव मार्क्स ये हो गया, फिर थर्टी मार्क्स अगर इंक्लूड करते हैं तो वन हंड्रेड फाइव, एक सौ पाँच नंबर का यहाँ पर उत्तराखंड जीएस तक पहुँच गए हम। और उसके बाद में एक सौ पाँच नंबर का ये है, उसके बाद में सामान्य बुद्धि परीक्षण से आपके लिए 25 मार्क्स का यहाँ पर पूछा जाएगा, ठीक है। अब कितना बच गया, अगर आपका इसके अंतर्गत की बात करेंगे तो 105 पहले हो गया था और उसके बाद में 25 मार्क्स का यहाँ पर हो गया 110 और उसके बाद में 120, 130, 130 मार्क्स का यहाँ पर हो जाता है। उसके 130 मार्क्स का ये चीज़ हो गया। फिर उसके बाद में 20 मार्क्स का आपके लिए यहाँ पर क्या पूछा जाएगा, हिंदी से रिलेटेड पूछा जाएगा, ठीक है। 150 नंबर का यहाँ पर ये चीज़ हो गया। फिर उसके बाद में आगे जो चीज़ें हैं, ये चीज़ों का यहाँ पर जो पहला पेपर होना है तो 150 मार्क्स का जो पेपर है, ये चीज़ आपने देख लिया होगा किस सब्जेक्ट के अंतर्गत पे कितनी पेपर होनी है और क्या चीज़ें होना है वो यहाँ पर रिलेट किया गया, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत पे देखेंगे कि 200 मार्क्स का जो 200 क्वेश्चन आपका सब्जेक्टिव बेस का है, कौन कौन से सब्जेक्ट है, मैं सब्जेक्ट वाइज आपके लिए syllabus पूरा रिलेट करने की कोशिश करूंगा यदि मेरे पास में टाइम अवेलेबल होगा। बनिए रहेगा हमारे इस वीडियो के अंतर्गत पे। यदि आपके द्वारा न्यू बिगनर है, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXTAIM को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा तथा कमेंट के माध्यम से आप हमें सजेशन भी प्रोवाइड कीजिएगा। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।